एक युवा को अभिमन्यू को छे लोगों ने चक्रव्यू में मारा था छे चक्रव्यू में फसा कर मारा था सर चक्रव्यू के अंदर डर होता है, हिंसा होती है और अभिमन्यू को छक्रव्यू में फसा कर, ट्रैप करकर, छे लोगों ने मारा मैंने चक्रव्यू के बारे में थोड़ी रिसर्च की और पता लगा कि चक्रव्यू का एक दूसरा नाम होता है पड्मव्यू मतलब लोटस फर्मिशन तो जो चक्रव्यू होता है, स्पीकर सर, वो लोटस के शेप में होता है, कमल के फूल के शेप में होता है 21 सदी में सर, एक नया चक्रव्यू तियार हुआ है स्पीकर सर, वो भी लोटस के शेप में है सर, और उसका चिन प्रधान मंत्री जी अपनी छाती पर लगा के चलते हैं सर, जो अभी मन्यू के साथ किया गया था, जो अभी मन्यू को चक्रव्यू में फसाया गया था, वो ही हिंदुस्तान के साथ किया गया है हिंदुस्तान के युवाओं के साथ, हिंदुस्तान के किसानों के साथ, हमारी माताओं भेनों के साथ, small businesses के साथ, medium size business के से अट, सर, अभिमन्यू को चे लोगों ने मारा था, उनके नाम, दुरोनचारिय, कर्ना, कृपपचारिय, खृतवर्मा, अश्वतामा, और शकुनी, सर आज भी चक्रिवू के बीच में छे लोग हैं सर चक्रिवू के बिल्कुल सेंटर में चक्रिवू में हजारों लोग होते हैं मगर उसके बिल्कुल सेंटर में छे लोग कंट्रोल करते हैं तो जैसे उस टाइम छे लोग कंट्रोल करते थे वैसे आज भी छे लोग कंट्रोल कर रहे हैं मानेने सदसिस्री अपल नाइडू कली सेट्टी जी बारत्यस प्रजास्वामय निकी प्रधाना भूमकवेंचिन पार्लमेंट बावनाननों वच्ची मार्टाइड नंदु कावकास केल पिंचिना आंधर प्रजेस मुख्ष मंतरी गावनील चंद्रबावबुन अडिगायरू मा नायकिलू नोकेसिगारिकी प्रजास्वामय निकी दन्यवादल तिरिजेस कुण्टू विजेरों पार्लमेंट परिदिल उन्ना मा राजाम पट्टनानिकी एपटनींची इरिवे देल नंची उप्रिजबादन उंदी रेल्युवेले लेइन आरेल्युवेले लेइन एर्कपाट चेमनी मीदोरा मंत्रिवारिक कोरु कुण्टू नानू इस एर्कपाट केटिम में वल्ला उरिजसान आंधरपदेस प्रेयनीकली गोड चलो उप्टेव बड़प्तनुदी अलगे गिरिजिल उप्टेव बड़प्तनुदू नंका दैजेसी इसी इप्रिदपादनी अमल्जेयरानी नी मीदोरा तिलिएस कुण्टू अजिक्षा अलगे इरोजु मा प्रेल्वे मा पार्लमेंट प्रेजिल उनना रेल्वे समस्ने मेदा प्रिच्चेवगन पिष्टपेट्टी गतना गोड़ उत्राल मियो पमिंचा तनी साकरंचमानी मीदोरा तिलिएस कुण्टू अलगे पाट्रिका मित्रिकोड गोड गोड रेलवे प यू झेंटा कर से बिग्यूफररण परिच्वदे यू इस थे राविटेझ आख्यावर तू परिकोड नहीं हूं हम आरा अख्याई आराऊ हुसरा, चार्शकिर लिए कर फाना प्रिकोड पारण थैर डग नोल्गत्रस को थेсылित ज सेढ़ आराऊं उनसेख़ार、 चार्ब One element is financial power, the second element is the institutions, the agencies, CBI, ED, Income Tax Department of this nation, and the third is the political executive. It's because these three together are at the heart of the Chakra View, and they have devastated this country. It's because of my expectation was that this budget would weaken the power of this Chakra View, that this budget would help the farmers of this country, would help the youth of this country, would help the laborers, the small businesses of this country. But what I have seen is that this budget, the sole aim of this budget, it is to strengthen this framework. The framework of big business, monopoly business, the framework of a political monopoly that destroys the democratic structure, and finally, the framework of what one can call the deep state or the agencies. And the result of this has been, the first, the first job what did this Chakra View? ने क्या क्या किया जो हिंदुस्तान को रोजगार देते हैं small and medium businesses है जो करोणों युवाओं को रोजगार देते थे उन पर इस चक्रवियू ने आकरमन किया कैसे किया note bandhi GST और tax terrorism आप लोग अतमकवाद की करते हो पूरे देश में पूरे देश में अगर कोई भी व्यक्ति छोटा बिजनस चलाता है तो रात को उसको फोन कॉल आता है income tax department से GST से और tax terrorism का वो शिखार बना है इस tax terrorism को रोकने के लिए budget में आपने कुछ नहीं किया है तो tax terrorism के कारण और ये जो आपकी नीतिया है जो आपने कोवेट के समय बड़े बिजनसेस की मदद की और जो small and medium बिजनसेस थे उनको खतम किया उसके कारण आज हिंदुस्तान के युवाओं को रोजगार नहीं मिल सकता है बिलकुल एक युवा को रोजगार नहीं मिल सकता है अब finance minister बैठी है अब युवाओं के लिए आपने क्या किया बजट में आपने internship program की बात करी और ये शायद एक मजाख है क्योंकि आपने कहा कि internship program सिरफ हिंदुस्तान की 500 सबसे बड़ी कंपनियों में होगा और 99% जो हमारे युवाँ हैं उनको इस internship program से कुछ लेना देना ने कोई फाइदा नहीं होने वाला है तो आपने पहले टांग तोड़ दी और उसके उपर आप बैंडेट लगाने की कोशिश कर रहे हैं में मुद्गा आज युवाँ का exam paper leak है जहां भी हम जाते हैं आपने बेरोजगारी बेरोजगारी का चक्रव्यू बना दिया इनके लिए और जहां भी हम जाते हैं वो कहते हैं देखिए बेरोजगारी है मगर paper leak भी होता है तो आपने एक साइट paper leak चक्रव्यू दूसरी साइट बेरोजगारी चक्रव्यू paper leak मैं आपको बताता हूँ दस साल में सतर बार हुआ अगर आप जानना चाहते हैं दस साल में सतर बार हुआ है तो सर तो सर तो paper leak के बारे में finance minister ने budget में एक शब्द नहीं कहा है you wow के लिए paper leak सबसे जरूरी मुद्दा है उन्होंने एक शब्द नहीं कहा है paper leak के बारे में एक बार उन्होंने paper leak नहीं कहा और उल्टा उल्टा जो education budget में पैसा देना चाहिए था वो आपने 20 साल में सबसे कम पैसा दिया है 2.5% और budget is gone education sir दूसरी तरफ दूसरी तरफ आपने दूसरी तरफ आपने दर ये आपकी निमांगते यह मुनिस्का नहीं है आपकी sir यह रणिंग कोमेंटरी करने sir यह मुनिस्का नहीं है sir दूसरी तरफ पहली बार सेना के जवानों को आपने अगनीवीर के चक्रव्यू में फसाया इस budget में अगनीवीरों के pension के लिए एक रुपिया नहीं है आप अपने आपको देशबग कहते हो मगर जब अगनीवीरों की मदद करने की बात आती है जवानों को पैसा देने की बात आती है तो budget में आपको एक रुपिया नहीं दिखाई देता उनकी pension के लिए एक रुपिया आपने नहीं दिया तो उनको आपने उनको आपने अगनीवीर के चक्रवियू में फसाया उसके बाद सर जो अंदाता हैं वो चक्रवियू से निकलने के लिए आपके चक्रवियू से निकलने के लिए जो आपने बनाया तीन काले कानून जमीन अधिकरन बिल को आपने कम्जोर किया उनको आप सही दाम नहीं देते हो इस चक्रवियू से निकलने के लिए उन्होंने आपसे सिर्फ एक चीज मांगी है